हेलो फ्रेंड्स फ्रेंड्स मैं आज एक मेरी प्लांट को रिपोर्ट कर रही हूँ। तो मैं कौन से प्लांट्स को रिपोर्ट करने वाली हूँ मैं दिखाऊँगी, लेकिन उससे पहले आप देख लीजिए मेरे गुलाब प्लांट में कितने सुंदर से फूल खिले हैं। मैं कई बार आपसे शेयर कर चुकी हूँ मेरे ये रोज़ प्लांट को। और रोज़ प्लांट में अगर मेरे एक भी प्लांट में एक भी फूल खिलते हैं ना फ्रेंड्स तो मैं बहुत खुश हो जाती हूँ। और अब देखिए मेरे हर प्लांट में बहुत सुंदर से फूल खिले हैं और ये वाला तो बहुत प्यारे कलर के हैं, ये देखिए। और इस वाले में तो बहुत अच्छे से फूल खिले हैं, आठ नौ फूल एक साथ में खिले हैं, ये देखिए। ये कलर भी बहुत प्यारे हैं फ्रेंड्स। तो चलिए अब मैं दिखाती हूँ मेरे कौन से प्लांट्स को मैं रिपोर्ट कर रही हूँ। तो फ्रेंड्स ये जो प्लांट है ना, ये है आजकल परसों प्लांट। एग्जैक्ट नेम मुझको पता नहीं है, बस नर्सरी वालों से यही मुझको पता चला था कि ये आजकल परसों प्लांट है, क्योंकि इसमें जो फूल खिलते हैं ना, पहले दिन इस तरह के कलर होते हैं, फिर दूसरे दिन थोड़ा लाइट कलर के हो जाते हैं और तीसरे दिन बिल्कुल वाइट कलर के हो जाते हैं। और ये इस प्लांट को मैं जब भी आपसे शेयर किया, मैं ये बात आपसे पहले भी कह चुकी, इस पॉट में मैं लगाई थी और इसमें जो फ्रेगरेंस है ना, ये फूलों से जो आते हैं बहुत ज़्यादा बहुत अच्छा लगता है। यहाँ पर मेरी पॉटिंग मिक्स है और ये देखिए, एक्चुअली repotting का काम मैंने स्टार्ट कर दिया था, फिर मुझको लगा कि मैं एक वीडियो में आपसे मैंने शेयर किया था, मैं बताई थी कि जब मैं इस प्लांट को मैं रिपोर्ट करूँगी आपसे शेयर करूँगी, तो इसलिए दिखा रही। ये देखिए यहाँ पर वर्मी कॉम्पोस्ट है और ये बोन मिल और नीम केक और ये जो मेरे पॉटिंग मिक्स है ना फिर फ्रेंड्स, मैंने पुराने मिट्टी के साथ गोबर की खाद, मेरी घर की जो बनाई हुई किचन वेस्ट है कॉम्पोस्ट, वो कॉम्पोस्ट और ये बोन मिल और वर्मी कॉम्पोस्ट, नीम केक, थोड़ा सा फंगिसाइड भी मैंने मिक्स किया है, ठीक है। और विंटर के टाइम प्लांट्स को अगर हम रिपोर्ट करते हैं फ्रेंड्स, शाम के टाइम करते हैं तो आ, बस आ, फिर दूसरे दिन अगर धूप भी लगता है ना तो कोई प्रॉब्लम होता नहीं है, क्योंकि अगर रूट्स को अगर हम हार्ड प्रून नहीं करते हैं तो मैंने जैसे हार्ड प्रून किया नहीं है, साइड साइड से थोड़ा सा मिट्टी को हटाया है, तो इसीलिए फ्रेंड्स मैं इसको टेरेस के ऊपर ही रख रही हूँ। और विंटर के टाइम तो धूप इतनी ज़्यादा तेज़ नहीं होते हैं तो प्लांट्स को कोई प्रॉब्लम होता नहीं है। और रूट्स को अगर हम हार्ड प्रून नहीं करते हैं तो तो हम इस तरह से फिर दूसरे दिन धूप दे सकते हैं, ठीक है। हार्ड प्रून करते हैं तो तो कुछ दिन हाँ धूप में नहीं रखना अच्छा होता है, शेड में रखना चाहिए, उसके बाद धूप दिखाना चाहिए, ठीक है। तो देखिए मैंने रिपोर्ट कर लिया है और मैं थोड़ा पानी भी दे रही हूँ और शाम के टाइम ये मैं repotting का काम कर रही हूँ। तो रात भर इसको ठंडक मिलेगी, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा और दूसरे दिन अगर धूप भी मिलता है तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। तो आज आपके साथ यही शेयर करना था फ्रेंड्स। और फ्रेंड्स अगर आपको किसी को पता है एग्जैक्ट नेम इस प्लांट की तो प्लीज़ कमेंट्स करके बताना। Okay friends, bye.